नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। जब सरकार तानाशाही हो जाती है तो तब क्या होता है, ये इस खबर से हम जान लें तो बेहतर है। म्यांमार की स्थिति आपको पता ही है। अब बात करते हैं, म्यांमार में लोक सेना में भर्ती होने के लिए भी युवा नहीं जा रहे हैं। जबरन तानाशाह सरकार जो है जबरन उन्हें भर्ती कर रही है और नहीं जा रहे हैं तो उन्हें जेल भेजा जा रहा है। ये होता है जब तानाशाही हावी हो जाती है देश पर। तो स्थितियाँ क्या हो सकती हैं जानते हैं, हम बात करते हैं इसकी। म्यांमार में तख्ता पलट के बाद सैन्य शासन को तीन साल से ज़्यादा वक्त बीत चुका है। इस समय बीतने के साथ ही लोकतंत्र समर्थक समर्थकों का दमन तेज होता जा रहा है। यही होता है जब तानाशाह बन जाता है, वो दिखाता है कि मैं लोकतंत्र में हूँ, लेकिन लोकतंत्र चाहने वाले लोकतंत्र समर्थक उनको प्यारे नहीं होते हैं। बड़ा उदाहरण है, आप भी समझदार हैं। लोकतंत्र समर्थकों का दमन तेज होता जा रहा है। सेना की पूर्व कार्रवाई का विरोध भी बढ़ता जा रहा है। ग्रामीण इलाकों में विद्रोही लगातार सेना को चुनौती दे रहे हैं। ऐसे में सेना को कार्रवाई तेज करने के लिए सैनिकों की ज़रूरत है, इसलिए वो युवाओं की भर्ती करना चाहती है, लेकिन लोग सेना में आने को तैयार तक नहीं है। उनका विरोध रोकने के लिए सेना ने फरवरी में एक आदेश जारी किया। इसके मुताबिक सेना में आने से मना करने वालों की धर पकड़ के लिए अभियान अभी जो है एक अभियान चलाया जाएगा। विरोध करने वालों को पाँच साल तक जेल में रखा जा सकता है। इस तरह के दमन को लेकर मानवाधिकार समूह और पूर्व बंदियों का कहना है कि इस साल के पहले दो महीनों में 20 कैदी यातनाओं के चलते दम चोट तोड़ चुके हैं। लोकतंत्र समर्थक छात्र कार्यकर्ता मयार ने कहा, नवंबर के बाद से जेल में स्थितियां बदतर हुई हैं, यातना देना आम हो गया है। जेल में चेहरे मेरे चेहरे पर मुक्का मारा, बंदूक की बट से पीटा गया, पूरा शरीर खून से लथपथ था। मुझे सिर में गोली मारने की भी धमकी दी गई, इलाज भी नहीं कराया गया। डराने के लिए मेरे सिर के पास से गोली चलाई। इन आरोपों पर सेना के प्रवक्ता जनरल जो मिंटून ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। झूठा शासन का कहना है कि वो हज़ारों बंदियों को रिहा कर जेलों को खाली करना शुरू कर देगा, लेकिन मानवाधिकार समूह का कहना है जुंटा दिखावे के लिए ऐसा कर रहा है। बीते साल इसी तरह की माफ़ी की घोषणा की थी, लेकिन रिहा किए गए कई लोगों को फिर से गिरफ्तार कर लिया। और म्यांमार जो है विटनेस ने कहा, उपग्रह तस्वीरों से पता चला कि मौजूदा जेलों के पास नई इमारतें, नए जेल परिसर बनाए जा रहे हैं। तो इसके बारे में कुछ बात देख लिए। पंद्रह सौ लोगों ने हिरासत में दम तोड़ा, 120 की मौत इसी साल हुई है।
Association for political prisoners Burma ने बताया कि वो इस साल फरवरी तक सेना की हिरासत में 120 लोग मारे जा चुके हैं। बीते साल हिरासत में यातनाओं के चलते 602 लोगों की मौत हुई थी। फरवरी 2021 में तख्ता पलट के बाद जुंटा की हिरासत में 1500 से अधिक लोग मारे गए हैं। अनुमान है कि 20,000 से अधिक लोग हिरासत में हैं। तो ये चल रहा है म्यांमार में जब से तख्ता पलट हुआ है। जब एक तानाशाही देश पे हावी हो जाती है तो आपके सारे अधिकार ख़त्म कर दिए जाते हैं, आपके बोलने की आवाज़ दबा दी जाती है। ये होता है जब तानाशाह हुकूमत करता है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्कार।